यूट्यूब पर क्वालिटी कंटेंट की कमी नहीं है, बस उन्हें परखने में समय लगता है। ऐसे में हायर मैथमेटिक्स पर वीडियो ढूंढना और भी मुश्किल। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए और वीडियोस लाता रहूँ। Now let's begin.
Hello friends, welcome to our YouTube channel. You are watching skclasses, so let's begin. तो आज इस वीडियो में हम एक नया प्लेलिस्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिस प्लेलिस्ट का नाम है integral equation. जिस तरह आपने differential equation पढ़ा था वैसे ही हम पढ़ेंगे integral equation क्या होता है। Differential equation में आपने देखा था कि वहाँ पे डेरिवेटिव टर्म आता है और हम बोल सकते हैं कि integral equation में कौन सा टर्म आएगा, integration टर्म आएगा। आपने वहाँ पे देखा था differential equation में वो बहुत ही सिंपल था और बहुत सारा सॉल्विंग पार्ट था। इन द सेम वे हम बोल सकते हैं integral equation भी सिंपल रहेगा और इसमें भी बहुत सारा सॉल्विंग पार्ट रहेगा। चलो फिर देख लेते हैं आज का वीडियो का कंटेंट क्या रहेगा। बट मैं उससे पहले आपको कुछ चीज़ें बता देना चाहता हूँ। अगर मैं कहीं पर किसी चीज़ को गलत प्रोनाउंस कर दूँ या फिर मुझसे कहीं पे मिस्टेक हो जाए तो उसके लिए मैं पहले से माँगता हूँ माफ़ी, मुझे उसके लिए माफ़ कर देना। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो आज हम वीडियो में क्या-क्या देखने वाले मैं आपको अच्छे से कंटेंट बता देता हूं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि integral equation क्या होता है। हम कौन से इक्वेशन को कहेंगे कि वो इक्वेशन integral equation है या नहीं है, ठीक है। फिर integral equation के दो टाइप होते हैं, एक होता है Fredlom integral equation और दूसरा होता है Volterra integral equation. तो हम ऐसे में दोनों टाइप के, अ, डेफिनेशन देखेंगे। फिर उसके बाद हमें पता है कि आप देख सकते हो यहाँ पे Fredlom integral equation अगेन दो टाइप के आते हैं, एक होता है Fredlom integration of first kind और दूसरे को हम कहेंगे Fredlom integral equation of second kind. और Volterra integral equation भी दो टाइप में क्लासीफाई किया गया है, एक को हम कहेंगे फर्स्ट काइंड और दूसरे को हम कहेंगे सेकंड काइंड। और उनके करस्पॉन्डिंग में एक दो एग्जांपल्स जरूर देखेंगे कि ताकि आपको वो चीज़ें और अच्छे से समझ में आने लगे। तो चलो सबसे पहले देख लेते हैं कि integral equation का डेफिनेशन क्या होता है। An integral equation is a equation in which the unknown function u of x to be determined that appears under the integral sign. तो बेसिकली अगर आपसे पूछे कि कोई integral equation क्या होता है तो आपको क्या बोलना है, integral equation एक इक्वेशन होता है जो कि इस पैटर्न का होना चाहिए। इसका स्टैंडर्ड फॉर्म मतलब आपको पास कोई भी integral equation हो वो इस पैटर्न का ही रहेगा, ठीक है। और उस पैटर्न के अंदर हमें क्या करना पड़ता है, हमें करना पड़ता है, फाइंड करनी पड़ती है u of x की वैल्यू। तो आप देखो यहाँ पे u of x जो है वो हमें यहाँ पे भी है और एक यहाँ पर भी है। अगर आप देख रहे हो ये u of t है, बट हम इसे u of x बना सकते हैं। बट सिंपली क्या करना है, जो भी आपके पास function होगा उसको x की जगह पे t रिप्लेस कर देना है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको समझाऊँ, सपोज किसी ने u of x ले लिया, U of x ले लिया थ्री एक्स प्लस टू, तो ऐसे में आप लिख सकते हो यू ऑफ टी जो कि आ जाएगा three into t plus two. तो बात एक ही है, चाहे मैं इसको यू ऑफ एक्स बोलूँ, चाहे यू ऑफ टी बोलूँ या फिर यू ऑफ जेड बोलूँ, बात एक ही पड़ती है। अगर आपको कोई पूछ ले कि integral equation क्या होता है तो आपको उसको सिंपली ये कहना है कि integral equation एक इक्वेशन होता है जो कि इस पैटर्न का होना चाहिए। एंड मोर ओवर उसमें हम क्या करते हैं, हम फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं यू ऑफ एक्स की वैल्यू जो कि होती है अंडर द integral sign, जो कि होती है अंडर द integral sign. तो हमें क्या फाइंड आउट करना पड़ता है, ये यू ऑफ एक्स फाइंड करना पड़ता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो integral equation का पैटर्न कैसा है, जो कि है u of x is equals to f of x plus integration a of x to b of x k of x comma t dot u of t d t. अब आप जो देख रहे हो ये जो लोअर लिमिट है और b of x upper limit है, तो ये जो भी फंक्शंस होंगे, ये जो भी लिमिट है, या तो वो फंक्शन ऑफ एक्स हो सकते हैं या तो वो कांस्टेंट फंक्शन हो सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। चाहे वो ए ऑफ एक्स आपका कोई फंक्शन ऑफ एक्स हो जाए या फिर कांस्टेंट हो जाए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सिमिलरली बी ऑफ एक्स आपका कैसा है, या तो वो कांस्टेंट फंक्शन हो सकता है या तो फंक्शन ऑफ एक्स हो सकता है। और जो आप देख रहे हो के ऑफ एक्स टी जो कि जस्ट साइड है यू ऑफ टी के साइड में है, इस के ऑफ एक्स टी को हम कहते हैं it is a kernel of integral equation. इसके अंदर आप देख सकते हो कि दो इक्वेशन इन्वॉल्व है, एक है एक्स एक है टी। तो ऐसे जो इक्वेशन यहाँ पे प्रेजेंट रहेगा उसको हम कहेंगे kernel of integral equation. At the end मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि integral equation क्या होता है। Integral equation बेसिकली एक इक्वेशन है जिसके अंदर हमें क्या करना पड़ता है, हमें फाइंड आउट करना पड़ता है u of x which comes under the integral sign, ठीक है। और उस integral equation का स्टैंडर्ड फॉर्म ये है। और kernel क्या होता है वो भी हमने देख लिया। kernel, इस टर्म को मैं कहूँगा kernel, ये जो फंक्शन है जो कि दो वेरिएबल का फंक्शन है, इस फंक्शन को हम कहेंगे kernel ऑफ integral equation. तो चलो एक काम करते हैं, हम एग्जाम्पल ले लेते हैं और उस एग्जाम्पल से हम उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो ले लेते हैं सबसे पहला एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल देखो कैसा रहेगा, u of x is equals to x square plus x plus integration zero to five x plus t dot u of t into d t, product with u of t into d t, ये डॉट मतलब मल्टीप्लिकेशन है सिंपली। तो आप देखो आपको दिए रखा है एक इक्वेशन। सबसे पहले ये इक्वेशन को हमें चेक करना है कि ये integral equation है या नहीं है। अगर ये इक्वेशन integral equation है तो उसके लिए हमें क्या चेक करना पड़ेगा, उसके लिए स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर करना पड़ेगा। तो आप देखो यू ऑफ एक्स यहाँ है, यहाँ भी है, फिर एफ ऑफ एक्स को एक फंक्शन ऑफ एक्स चाहिए जो कि हम देख सकते हैं एफ ऑफ एक्स कोई तो भी एक फंक्शन ऑफ एक्स है। तो ऐसे में आप बोल सकते हो कि एफ ऑफ एक्स और ये एफ ऑफ एक्स क्या बन जाएगा, हमारा एफ ऑफ एक्स बन जाएगा यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, फिर प्लस देखो प्लस साइन है, फिर integration integration lower limit upper limit, lower limit भी है अपर लिमिट भी है। मैंने आपको पहले ही कहा था कि जो लोअर लिमिट है या तो कांस्टेंट हो, फंक्शन हो सकता है या तो फंक्शन ऑफ एक्स हो सकता है। सिमिलरली हमारा जो अपर लिमिट है या तो वो कांस्टेंट हो सकता है या तो फंक्शन ऑफ एक्स हो सकता है। यहाँ पे ये दोनों जो लिमिट ले गई है वो दोनों की दोनों कांस्टेंट है। तो यहाँ से आप बोल सकते हो हमारा जो लिमिट है lower limit that is a of x is zero and बी ऑफ एक्स जो कि अपर लिमिट है वो है हमारा फाइव, ठीक है। फिर integration some function of x and t which is denoted by k of x t, इसे kernel भी कहते हैं, into into u of t, u of t d t. तो आप ऐसे में क्या फाइंड आउट कर सकते हो, हम देखकर हम kernel निकाल सकते हैं। तो चलो kernel लिख देते हैं, that is kernel of x comma t से डिनोट करते हैं, विच इज इक्वल्स टू हमें मिल जाएगा ये जो kernel है यहाँ पे हमें मिल जाएगा एक्स प्लस टी। तो हमने ऐसे में फाइंड कर लिया सारे को इसके कॉरस्पॉन्डिंग टर्म्स क्या क्या होने वाले हैं। तो ये जो इक्वेशन है ये इक्वेशन इस स्टैंडर्ड पैटर्न का है, इस स्टैंडर्ड पैटर्न का है, तो हम इस इक्वेशन को कह सकते हैं the given equation is integral equation. तो चलो एक नेक्स्ट एग्जांपल ले लेते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल हम लेंगे u of x is equals to log of x plus integration e raise to the power x plus t into u of t d t, और इसको zero to x square run करेंगे। तो आप देख सकते हो ये जो इक्वेशन है ये स्टैंडर्ड पैटर्न से, स्टैंडर्ड फॉर्म से मैच कर रहा है, इसीलिए हम इस इक्वेशन को कह सकते हैं integral equation, ठीक है। तो ऐसे अगर मैं अगर integral equation है तो आप मुझे बताओ इसमें kernel क्या होगा। तो उसका जो पहला क्वेश्चन में बनकर आता है kernel फाइंड करना है, तो kernel हो जाएगा के ऑफ एक्स टी से डिनोट करते हैं। तो integration integration e raise to the power x plus t, हमें पता है kernel दो वेरिएबल का function होता है, into u of t u of t, u of t u of t से मैच कर गया तो बचा हुआ जो भी साइड में function है वो हमारा kernel बन जाएगा, that is e raise to the power x plus t. और यहाँ पे देख लो एक्स स्क्वायर जो है ये है अपर लिमिट और जो जीरो है ये है लोअर लिमिट। तो अपर लिमिट को हम बी से डिनोट करते हैं, b of x which is is equals to x square, और लोअर लिमिट है जो कि है ए ऑफ एक्स से डिनोट करते हैं जो कि है जीरो। तो मैंने आपको पहले ही बताया है कि जो भी हमारे जो लिमिट होते हैं, चाहे वो अपर लिमिट हो चाहे वो लोअर लिमिट हो, वो या तो वो कांस्टेंट हो सकता है या तो सम function ऑफ एक्स हो सकता है। मैंने आपको पहले ही बताया था यहाँ पे, ठीक है। तो अब क्या बच गया एफ ऑफ एक्स, तो एफ ऑफ एक्स देख के बता दो, हमें मिल जाएगा f of x is equals to log of x, that is log x. तो हम बोल सकते हैं ये जो हमारे पास इक्वेशन है u of x which is is equals to log of x plus integration something e raise to the power x plus u of t into d t, तो ये इक्वेशन क्या बन गया हमारा integral equation. हम इस चैप्टर में एक्चुअली में क्या करने वाले हैं, हम यू ऑफ टी को जो कि अंदर है यू ऑफ एक्स, इसको हम एलिमिनेट करने की कोशिश करने वाले हैं, इसकी वैल्यू फाइंड करने वाले हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि इसका सोल्यूशन क्या आने वाला है, क्या हम सोल्यूशन कैसे करने वाले हैं, तो वो सब बाकी बातें हम धीरे-धीरे सीखेंगे। तो बेसिकली हम इसमें क्या ट्राई करने की कोशिश करने वाले हैं, हम क्या फाइंड आउट करने वाले हैं इस चैप्टर में, हम फाइंड आउट करेंगे यू ऑफ एक्स या फिर यू ऑफ टी हम बोल सकते हैं। हमें यही इस चैप्टर में फाइंड आउट करना है, वही हम सीखने वाले हैं और वो उसका बनने वाला है सोल्यूशन ऑफ integral equation.
अगर मेरा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आया है तो लाइक डिसलाइक जरूर कीजिएगा ताकि हम समझ पाए कि आपकी पसंद क्या है। कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सबसे ज़रूरी बात, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, love you, take care, bye bye.